Welcome everyone, welcome to my YouTube channel Zero Association. तो आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो हमारे इंडिया का ही नहीं एक इंजीनियरिंग का बहुत बड़ा अजूबा है। जब ये बनकर तैयार हो जाएगा, that is the Chenab bridge. Chenab नदी के ऊपर जम्मू कश्मीर में दुनिया का सबसे ऊंचा highest in the world bridge बन रहा है और लगभग ये कंप्लीट ही हो चुका है। कभी भी इसका इनॉग्रेशन भी हो चुका है एक छोटे तौर पर, बट इसका ग्रांड ओपनिंग अभी बाकी है जिससे ट्रेन स्टार्ट हो जाएगी, तो वो बाकी है। तो Chenab Bridge बनकर तैयार हो चुका है, ये दुनिया का सबसे ऊंचा ब्रिज है, ठीक है। तो ये एक किस टाइप का ब्रिज है? रेलवे ब्रिज है और एक आर्च ब्रिज है। आर्च किसको बोलते हैं? ये जो शेप है parabola shape, that is called arch. तो ये बना किसके किसके बीच में है? Bakkal एक जगह है, यहाँ पर ये आप इंडिया के मैप में देख सकते हैं, इसको जूम आउट करके। ये Chenab रिवर है जो ब्लू कलर की है, इसमें Bakkal जो जगह है ये रिवर के इस साइड है और यहाँ पर एक है जगह Kauri. तो Bakkal और Kauri को ये जोड़ता है ब्रिज, ठीक है। तो आप इसके बारे में देखना चाहें तो ये लगभग 1.3 किलोमीटर लंबा ब्रिज है और 359 मीटर ये रिवर बेड से ऊंचाई है इसकी, ठीक है। जो मेन आर्च है वो 485 मीटर लंबा है जो मेन आर्च है, और ये लगभग 20,000 करोड़ का प्रोजेक्ट था और जो ब्रिज का कॉस्ट है वो 512 करोड़ का ब्रिज है। ये इस पर जो ट्रेन चल सकती है इसके ऊपर, ये 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से लगभग ट्रेन इसके ऊपर मूव भी कर सकती है। और ये लगभग हवा की स्पीड जो यहाँ पर होगी उस 220 किलोमीटर पर आवर की जो हवा की स्पीड है उसको भी ये बियर कर सकता है। और इसको अभी कुछ समय बाद इसको और अपडेट कर दिया गया है। तो अगर हम बेसिकली आइडिया लगाएं कि कितना बड़ा ब्रिज है, तो अगर एफिल टावर को इसके रिवर बेड से खड़ा किया जाएगा तो भी ये 35 मीटर एफिल टावर से भी ऊंचा है, ठीक है। तो बाकी चीजों का अनुमान आप लगा सकते हो। और इसमें जो हवा है, इस पे जो इसकी जो जो इसमें स्टील लगा हुआ है वो एफिल टावर से लगभग 3 गुना ज्यादा स्टील इस पूरे ब्रिज में लगा हुआ है, ठीक है। तो यहां पर जो ये ब्रिज है, बेसिकली जो कंपनी है उसका नाम है नॉर्थन रेलवे और KRCL के संरक्षण में ये सापूजी सापुरजी और पालमजी ग्रुप की एक कंपनी है जिसका नाम है एफॉम्स एफॉन्स कंपनी करके है।
एफकॉन्स, एफकॉन्स कंपनी है वो इसको बना रही है बेसिकली। तो एफकॉन्स जो कंपनी है उसने इसके लिए बहुत बड़े-बड़े दावे किए हैं और ये कम, आ, ये कंपनी, आ, बहुत सारे दावे किए हैं और क्या-क्या चीजें उन्होंने बताई है वो हम बताएंगे। तो बेसिकली ये क्या है, ये चिनाब रिवर है, इस पर आप देख रहे हो ये एक आर्च पहले तैयार किया गया, आर्च तैयार किया गया और किसकी मदद से तैयार किया गया, यहां पर हल्का हल्का सा आपको दिख रहा होगा, केबल्स की मदद से। तो केबल क्रेन की मदद से कुछ arch bridge तैयार किए गए, ठीक है। यहां पर मेन चैलेंज जो था, क्योंकि आपको पता है कि जम्मू कश्मीर का एरिया जो है बहुत रिमोट लोकेशन है, वहां पर ऑब्वियस सी बात है इतना बड़ा कंस्ट्रक्शन करना है तो वहां पर जो ये सामान लेकर जाना है या फिर जो भी कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स पहुंचाना है वो सबसे कठिन काम था इंजीनियर्स के लिए, क्योंकि वो लोकेशन बहुत रिमोट थी, तो वहां पर क्रेन लेकर जाना इतनी पहाड़ियों के बीच में, ठीक है, और ये बहुत हैवी इक्विपमेंट्स होंगे, ऑब्वियस सी बात है वहां पर जब आपको फाउंडेशन बनाना होगा, आपको बॉम्बिंग करनी होगी, आपको ब्लास्ट करना होगा, तो जब उन्होंने ये सब चीजें की, और आपको पता है जम्मू एंड कश्मीर का जो एरिया आता है वो सीस्मिक जोन 5 में है, मतलब सीस्म जो भूकंप क्षेत्र है उसके लिए बहुत सेंसिटिव एरिया है, तो उसके लिए इनकी मदद आईआईटी रुड़की ने की थी, क्योंकि ये भूकंप जोन 5 में है, तो उसके जो भी चैलेंजेस थे उसको ओवरकम करने के लिए आईआईटी रुड़की ने इनकी हेल्प की थी। तो ये कुछ इस तरह से आपको प्रोजेक्ट दिख रहा है जो, अ, केबल क्रेन्स के जरिए इसको बनाया गया था। इसमें अगर मैं बताऊं तो 25,000 टन स्टील लगा हुआ है, जो 3 गुना ज्यादा है एफिल टावर से। तो एफिल टावर आपको पता है पूरा ही स्टील स्ट्रक्चर है। तो ये जो मेन आर्च है इसका, जो ये दिख रहा है आपको, ये मेन सेंटर ऑफ अट्रैक्शन होगा जब ये पूरा बनकर तैयार हो जाएगा। उसका रीजन है कि ये जो मेन आर्च है इसको बनाने में, केवल इसको बनाने में, इसकी स्टील को सेटअप करने में ही 2.5 साल का वक्त लगा इंजीनियर्स को। 2.5 साल का वक्त केवल इसको सेटअप करने में लगा, बन के आ चुके थे। और किसकी मदद से? केबल, केबल्स की मदद से हमने इसको सेटअप किया। इसकी सबसे बड़ी खासियत क्या है कि ये माइनस बीस डिग्री, माइनस बीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को भी झेल सकता है मिनिमम। इस पर ट्रेन की स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भी अगर ट्रेन जाएगी तो इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तीसरा, इस पर जो विंड स्पीड है वो 260 किलोमीटर पर आवर भी होगी। तो इस, क्योंकि ये ऑब्वियस बात है ऊंचाई पर है तो हवाएं बहुत तेजी से चलेंगी, तो 260 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भी अगर हवाएं चलती हैं तो इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसी वजह से ये जो विंड स्पीड की मैं चर्चा इसलिए क्यों कर रहा हूं, क्योंकि 2004 में इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ इस ब्रिज का, 2008-9 में इसको रोक दिया गया था इसका कंस्ट्रक्शन। उसका रीजन ये था कि यहां पर इतनी तेज हवाएं ऊपर चल रही थी तो ये कहा जा रहा था कि जब ट्रेन यहां से निकलेगी तो यात्रियों को दिक्कत होगी या बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगी, तो उसको ओवरकम कर लिया गया है।
और इस ब्रिज को ऐसा बनाया गया है कि 260 किलोमीटर पर आवर की स्पीड भी विंड की झेल जाए। यहाँ पर आपको कंपनी का नाम दिख रहा होगा, छोटे छोटे ये एफकॉन्स एफकॉन्स करके लिखा हुआ है, ये कंपनी का नाम है, ठीक है। तो ये पूरा एक कंस्ट्रक्शन, तो इसमें क्या है, दोनों साइड से कंस्ट्रक्शन करते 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 आए हैं और बीच में उसको जोड़ दिया गया है ब्रिज को, है ना। That is called arch bridge. और इसी आर्च के ऊपर हमने उसको ले किया है। ये इतना मजबूत आर्च है कि 2001 में, आपको पता है 2001 में गुजरात में एक भूकंप आया था जिस, जिसने पूरे गुजरात को तहस नहस कर दिया था। उस रेक्टर स्केल का, उतना हाईएस्ट रेक्टर स्केल का भी अगर भूकंप यहां पर आता है तो इस ब्रिज को कुछ भी नहीं होगा। ये इतना मजबूत ब्रिज बनाया गया है, ठीक है। और इस ब्रिज की मजबूती की बात आप इसी बात से अंदाजा लगा सकते हो कि ये जो पूरा आर्च है, ये पूरा आर्च अगर कल के दिन कभी ब्रेक भी हो जाता है, जैसे ये बना हुआ है तो ये ये पिलर्स हैं इसके, ये पिलर्स हैं इसके, और ये पिलर, ऐसा कहा जाता है कि अगर कल के दिन एक भी पिलर इसमें से टूट भी गया या वर्किंग नहीं रहा तो भी ये ब्रिज जो है ये वर्किंग रहेगा। ये 120 साल तक चलेगा, मतलब इसकी जो लाइफ स्पान है इस ब्रिज का, ये 120 साल रखा गया है कि कहा गया है कि 120 साल तक तो ये आराम से सस्टेन कर लेगा, ठीक है। क्योंकि जो मे, मेजर फैब्रिकेशन है ये साइट पर ही किया गया है, कहीं से बनाकर इसको नहीं लाया गया। इसको जो भी बनाया गया लाकर यहीं पर बनाया गया, साइट पर ही, और यहाँ पर लगाया गया है। तो ये बहुत बड़ा आ, काम आ, हुआ है एक सिविल इंजीनियरिंग दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो। और दूसरा, इस ब्रिज की क्वालिटी चेक करने के लिए, क्योंकि आपको पता है, आप बहुत सारे लोग बोल सकते हैं सर भ्रष्टाचार हो सकता है, तो क्वालिटी चेक करने के लिए बहुत सारी इंटरनेशनल फर्म्स को, बहुत सारे इंटरनेशनल ऐसी कंपनियों को यहां पर इनवाइट किया गया था कि आप आकर देखिए हमारा जो ब्रिज है इसका क्वालिटी चेक करिए। तो सबने आउट इनको बोला है कि इन लोगों ने बहुत अच्छा काम किया है, क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया, बहुत अच्छा काम है। तो सारी जो भी इंटरनेशनल कंपनीज हैं उन्होंने भी इनको विजिट किया है और ये सब बोला है। अब लगभग 98% इसका वर्क डन हो चुका है इस ब्रिज का, और लोग अब जाते भी हैं उस ब्रिज के ऊपर। अब उसके आसपास का, क्योंकि ये जो ब्रिज है ये बेसिकली मैंने आपको बताया Kauri और Bakkal के बीच में है। Bakkal क्या है, रेसी डिस्ट्रिक्ट का एक पार्ट है, तो उनके बीच का है। तो बेसिकली ये क्या है कि आपको पता है कि जो इंडियन रेलवे है वो कश्मीर से कन्याकुमारी तक एक रूट बना रही है, जो कश्मीर से कन्याकुमारी को जोड़ेगी रेलवे रूट। तो उस रेलवे रूट का ही ये पार्ट है बेसिकली।
कि हम सारी जगहों पर कोई लोकेशन ऐसी रिमोट लोकेशन ना रह जाए, तो उस रेलवे प्रोजेक्ट का ही ये पार्ट है, उसी के तहत इसको बनाया जा रहा है। तो लगभग कंप्लीट हो चुका है। अब वहां तक पहुंचने के लिए भी तो, क्योंकि Bakkal से यहां तक का तो ब्रिज बना दिया, लेकिन यहां भी तो पहुंचना है कहीं और से, तो उसके लिए भी रेलवे का ट्रैक डल रहा है। जैसे ही वो कंप्लीट होता है वैसे ही सारा काम आपको कुछ समय बाद पता ही चल जाएगा कि इसका उद्घाटन भी हो चुका है। सो I think आपको वीडियो पसंद आया होगा। कोई भी सजेशन हो या कुछ भी हो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, और कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक पे वीडियोस चाहिए तो आप मुझे बताइएगा। Good bye, good night.